नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का मेरे YouTube channel NTA NET SLET political science में हार्दिक स्वागत है।
साथियों, हम मौलिक अधिकार का अध्ययन कर रहे थे और मौलिक अधिकारों में हमने अनुच्छेद 19 तक का अध्ययन कर लिया था और हमने जाना था कि आर्टिकल 19 में किस प्रकार हमको छह स्वतंत्रताएं भारतीय संविधान द्वारा दी गई है। आज हम समझने का प्रयास करेंगे अपने अनुच्छेद 20, 21 और 22 को कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20, 21 और 22 में क्या-क्या प्रावधान दिए गए हैं। बहुत बारीकी से हम इसको समझने का प्रयास करेंगे, इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा अवश्य देखें, क्योंकि वीडियो को पूरा देखने के पश्चात ही आप बहुत अच्छे से इन अनुच्छेदों को समझेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। जो हमारा अनुच्छेद 20 है उसमें जो प्रावधान दिया गया है वह है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का अधिकार। इसे इंग्लिश में कहते हैं protection in respect of conviction for offences. अनुच्छेद 20 के अंतर्गत तीन प्रावधान हमको और देखने को देखने को मिलते हैं, जो कि अनुच्छेद 20 एक, 20 दो और 20 तीन में दिए गए हैं। तो 20 एक में जो दिया गया है वह है वर्तमान कानून के अनुसार दंड का प्रावधान, अर्थात किसी व्यक्ति को वही दंड दिया जा सकता है जो कि तत्कालीन समय में उस अपराध के लिए दंड सुनिश्चित हो। इसे आप इस प्रकार समझ सकते हैं, कोई व्यक्ति कोई अपराध करता है और उसके लिए तत्कालीन समय में उस अपराध के लिए सिर्फ दो माह का दंड सुनिश्चित किया हुआ है, तो उस व्यक्ति को उस अपराध को करने पर सिर्फ दो माह का ही अधिकतम दंड दिया जा सकता है, जब तक कि संसद द्वारा उस कानून में चेंजमेंट करके उस सज़ा को बढ़ा ना दिया जाए। अब हमारे पास आता है अनुच्छेद बीस दो, इसमें है दोहरे दंड से संरक्षण, अर्थात किसी व्यक्ति को एक अपराध के लिए दो बार सजा नहीं दी जा सकती है। इसके पश्चात है आर्टिकल बीस तीन, जिसमें व्यक्ति को अपने विरुद्ध गवाही देने का संरक्षण प्राप्त है, यानी कि कोई अगर अपराधी है तो उसे अपने विरुद्ध गवाही देने का संरक्षण प्राप्त है। तो इसमें आप हम लोगों को यह समझना होगा कि गवाही में क्या-क्या चीज़ आती है।
तो इसमें आता है, आप लोग नोट कर सकते हैं, नार्को एनालिसिस, ब्रेन फिंगरप्रिंटिंग या लाई डिटेक्शन, पॉलीग्राफी। ये जो चार चीज़ें हैं, ये चार चीज़ें किसी व्यक्ति की जो कि अपराधी है उसकी इजाज़त के बिना इन चीज़ों को नहीं किया जा सकता है। हाँ, एक चीज़ है कि डीएनए टेस्ट, किसी व्यक्ति का डीएनए टेस्ट उसकी मंजूरी के बिना भी किया जा सकता है। अब हम आते हैं अनुच्छेद 21 पर, जो कि है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। इसमें भी दो चीज़ें हमें देखने को मिलती है कि एक आती है हमारे पास विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया और एक आती है यथोचित विधि प्रक्रिया। इन्हें इंग्लिश में कहते हैं कि procedure established by law and due process process of law. जो ये प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ या विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है, इसे भारतीय संविधान में ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। और जो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ यथोचित विधि प्रक्रिया है, यह अमेरिका के संविधान से भारतीय संविधान में लिया है। जो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया है, इससे स्पष्ट होता है कि जैसा वर्तमान में कानून बनाया होगा उसी अनुसार किसी व्यक्ति को या सज़ा दी जा सकती है। जो यथोचित विधि प्रक्रिया है, इसमें नेचुरल जस्टिस की बात आती है, अर्थात अगर कोई ऐसी विधि बनाई है जो कि हमारे नेचुरल जस्टिस का उल्लंघन करती हो तो उस विधि को भी शून्य किया जा सकता है। इसे इस उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि अगर सरकार कल की डेट में एक कानून बना दे कि किसी भी व्यक्ति को सांस लेने का अधिकार नहीं है या किसी भी व्यक्ति को भोजन का अधिकार नहीं है, तो यह कहीं ना कहीं हमारे नेचुरल जो जस्टिस है, जो हमारा प्राकृतिक न्याय है, उसका उल्लंघन होगा और इस प्रकार की विधियों को जो हमारा सर्वोच्च न्यायालय है उसे शून्य करने की शक्ति प्राप्त होगी। जो ये यथोचित विधि प्रक्रिया की व्यवस्था है, यह वर्ष 1978 में मेनका गांधी वाद से भारतीय संविधान में आई थी और इसमें ही सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया था कि हर व्यक्ति को सम्मान से जीने का अधिकार है और उस हर व्यक्ति को विदेश जाने का अधिकार भी है। तो साथियों, हमने अनुच्छेद 19 में पढ़ा था कि प्रत्येक व्यक्ति को भारत में घूमने फिरने का अधिकार है, बस जाने का अधिकार है। अगर वो भारत में घूमता फिरता है तो उसे अनुच्छेद 19 के तहत अधिकार प्राप्त है, किंतु अगर वह व्यक्ति विदेश जाता है या कोई भी व्यक्ति विदेश जाता है तो यह अधिकार उसे अनुच्छेद 21 द्वारा प्रदान होता है। तो यह कई बार पूछा भी जाता है कि विदेश जाने का अधिकार किस प्रकार के अधिकार में आता है। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम्स में आया हुआ है, तो आप विशेष ध्यान दें इस पर कि यह अधिकार हमें अनुच्छेद 21 से मिलता है। उसके पश्चात अनुच्छेद 21 जो ये प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है, इसके अंतर्गत और कौन-कौन से अधिकार समाहित होते हैं तो उनको आप नोट डाउन कर सकते हैं। पहला है शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन, आजीविका का अधिकार, राइट टू लिवलीहुड, पाने का अधिकार अर्थात right to get electricity, right to shelter यानी कि घर पाने का अधिकार, राइट टू फूड यानी कि भोजन का अधिकार, आत्मरक्षा का अधिकार, राइट टू लीगल एड यानी कि विधिक सहायता का अधिकार, सोने का अधिकार, राइट टू स्लीप और right to get fresh environment अर्थात स्वच्छ वातावरण का अधिकार भी हमें अनुच्छेद 21 के तहत प्रदान किया गया है। साथियों, अब हम समझने का प्रयास करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 में क्या प्रावधान किए गए हैं। तो जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद 22 है, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण, ठीक, इसमें दो चीज़ें हैं, गिरफ्तारी और निरोध। तो हमको पहले यह समझना होगा कि निरोध भी दो प्रकार के होते हैं, दंडात्मक निरोध और निवारक निरोध। जो दंडात्मक निरोध है वह किसी व्यक्ति के अपराध करने के पश्चात अगर उसे गिरफ्तार किया जाता है तो तब दंडात्मक निरोध उसे कहा जाता है। और किसी व्यक्ति के अपराध करने से पूर्व ही अगर उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता है, यानी कि किसी व्यक्ति को अपराध करने से रोकने के लिए जब उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उसे निवारक निरोध कहते हैं। तो भारतीय संविधान के 22 एक और 2 में दंडात्मक निरोध की बात की गई है और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 4 से लेकर 7 तक निवारक निरोध की बात की गई है। जो अनुच्छेद 22 एक का पहला पॉइंट है उसमें लिखा हुआ है कि गिरफ्तारी का कारण जानने का अधिकार, यानी कि अगर किसी व्यक्ति को पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया जाता है तो उस व्यक्ति को यह जानने का अधिकार प्राप्त है कि आखिर उसे किस अपराध के लिए गिरफ्तार किया गया है। फिर अनुच्छेद 22 के पहले पार्ट का दूसरा पॉइंट जो है उसमें दिया हुआ है कि अपना मनपसंद वकील करने का अधिकार, यानी कि प्रत्येक अपराधी को जिसे गिरफ्तार किया गया है उसे अपने मनपसंद का वकील करने का अधिकार भारतीय संविधान का अनुच्छेद 22 का पहले पॉइंट का दूसरा पॉइंट देता है। यह भी कई बार पूछा जाता है कि अपना मनपसंद वकील करने का अधिकार व्यक्ति को कौन से अनुच्छेद से प्राप्त होता है, तो आपको ध्यान रखना है कि 22 अनुच्छेद 22 द्वारा ही व्यक्ति को अपना मनपसंद वकील करने का अधिकार प्रदान किया जाता है। कई एग्जामों में पूछा जाता है, तो अतः आप इसमें विशेष ध्यान दें। उसके बाद अनुच्छेद 22 का जो दूसरा पार्ट है उसमें व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट को पेश किया जाएगा, यह लिखा हुआ है। अर्थात किसी व्यक्ति को जब अपराध करने के पश्चात गिरफ्तार किया जाता है तो गिरफ्तारी से 24 घंटे के भीतर उसे निकटतम मजिस्ट्रेट के सम्मुख पेश किया जाता है। इसमें जो आने जाने का समय होता है उसको घटा दिया जाता है, यानी कि जब गिरफ्तार किया जाता है वहाँ से जेल तक ले जाने का और जब जेल से मजिस्ट्रेट के यहाँ तक ले जाया जाता है तो उस समय को इसमें इन 24 घंटों में नहीं जोड़ा जाता है। बाकी 24 घंटे के भीतर व्यक्ति को निकटतम मजिस्ट्रेट के सम्मुख पेश करना अनिवार्य होता है। तो ये तो हो गई दंडात्मक निरोध से संबंधित बातें। अब हम समझेंगे निवारक निरोध। तो जो निवारक निरोध यानी कि 21/4 से और 21/7 तक प्रावधान किए गए हैं वो कहीं ना कहीं दंडात्मक निरोध के क्या है, अपवाद है। बेसिकली ये उन लोगों के लिए होते हैं कि जब कोई व्यक्ति जिसने अपराध तो नहीं किया है किंतु संभावनाएं हैं कि वो अपराध कर दे। जैसे अगर कोई व्यक्ति आपको यह कहे इस तिथि को यहाँ जाकर इस व्यक्ति का क्या है मर्डर कर दूंगा या इसके साथ यह गलत कार्य कर दूंगा, तो अगर उस व्यक्ति को पुलिस गिरफ्तार कर लेती है और जब तक कि वो तिथि न निकल जाए तब तक अपने पास गिरफ्तार रखती है, तो उससे क्या है वो अपराध होने से बच जाएगा। तो इस प्रकार के अपराध को रोकने के लिए इसे निवारक निरोध कहा जाता है। ये मैंने आपको साधारण भाषा में समझाया। बेसिकली ये आतंकवाद और जो नक्सलवादी समस्याएं हैं उनसे संबंधित कानून इसमें बनाए हुए हैं। और आप अभी देख भी रहे होंगे कि भारत का जो जम्मू कश्मीर जो कि अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, वहाँ बहुत सारे नेताओं को आज भी रासुका कानून के तहत गिरफ्तार कर कर मतलब निवारक निरोध कर कर रखा हुआ है, ताकि वह कोई भड़काऊ भाषण न दे जिससे दंगे भड़के और देश में या जम्मू कश्मीर जो केंद्र शासित प्रदेश है उसमें अशांति की स्थिति आ जाए। तो इसलिए यानी कि किसी व्यक्ति को अपराध करने से पूर्व ही गिरफ्तार करना, इसे हम निवारक निरोध कहते हैं। इसके लिए चार चार कानून अभी तक देश में बने हैं। पहला है MISA, M I S A MISA, जो कि 1971 में बना था और 1978 में इस कानून को समाप्त कर दिया गया। दूसरा है टाडा, T A D A TADA, यह उन्नीस सौ पिचासी में बना था और उन्नीस सौ पचानवे में इसे समाप्त कर दिया गया था। तीसरा है पोटा, पी ओ टी ए, जो कि 2002 में बना था और 2005 में इस कानून को समाप्त कर दिया गया। और जो नेक्स्ट है रासुका, यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 के तहत बना था और अभी भी क्या है यह कानून चल रहा है और इस कानून के तहत अभी भी गिरफ्तारी होती है। तो इसमें जो गिरफ्तारी होती है वह किसी व्यक्ति को जब गिरफ्तार किया जाता है तो उसे गिरफ्तार तो नहीं बोलते हैं, उसे डिटेन बोलते हैं, यानी कि उसे हिरासत में ले लिया जाता है। यह जो अवधि है वो तीन महीने तक की होती है कि एक बार जब व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उसे तीन महीने तक हम हिरासत में रख सकते हैं या नज़रबंद रख सकते हैं। और अगर तीन महीने से ऊपर उसे नज़रबंद रखना है तो उसके लिए हमको सलाहकारी बोर्ड की सलाह लेनी होती है और इस सलाहकारी बोर्ड के जो अध्यक्ष होते हैं वह सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं। और इस प्रकार तीन महीने से ऊपर हम किसी व्यक्ति को अधिकतम बारह महीने तक निवारक निरोध के तहत नज़रबंद या हिरासत में रख सकते हैं। तो साथियों, उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। और जैसा कि मैं बार-बार कह रहा हूँ कि हमारा जो लेक्चर का उद्देश्य है वो तभी पूर्ण हो सकता है जबकि आप अधिक से अधिक लोगों को, जिनको कि इन लेक्चर्स की आवश्यकता हो सकती है, उन तक जब ये लेक्चर पहुंचेगा तभी हमारा उद्देश्य पूर्ण होगा। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितने भी लोग आप लोग ये वीडियोस देखते हैं तो इसे अपने कम से कम पाँच साथियों को इसे ज़रूर शेयर करें जिनको कि इनकी आवश्यकता होगी। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।